नमस्कार मेरा नमा अलोक है आप लाइप स्टीज देख रहे हैं बिहार सरकार एक बार फिर से बिहार की यूतियों पर काफी महरबान है आपको बता दें स्कॉलर्शिप अगर आप लेना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए हैं बिहार के जो चाहत्र दसवी पास हो रहे हैं बारवी पास हो रहे हैं गैज्वेट हो रहे हैं उन्हें सरकार स्कॉलर्शिप देती है हर साल और इस साल भी तारीको का अैलान हो चुका है forms online आप apply कर सकते हैं इसके लिए क्या करना होगा इस report में आप देखिए आपको हम बता दें मुखमंत्री कन्या उत्यान प्रोट्साहन योजना की शुरुवात हो चुकी है 18 सितंबर 2020 से ही शुरुवात हो चुकी है तो इसके लिए अगर आपको ऑनलाइन अविधन करना है तो आप www.edu dbt.bih.nick.in पर जाकर apply कर सकते हैं जैसा कि हम तस्वीरों के माध्यम से आपको दिखा रहे हैं edudbt.bih.nick.in पर जाकर आप apply कर सकते हैं मुखमंत्री कन्या उत्थान योजना के लिए क्या-क्या qualification चाहिए आप वो भी तस्वीरों के माध्यम से देख सकते होंगे लाभारती बिहार का निवासी होना चाहिए शर्त यह है लाभारती के पास आधार कार्ड होना चाहिए लाभारती के पास bank account होना चाहिए और वो bank account जो है वो बिहार का ही होना चाहिए जो चात्र-चात्राएं इसमें apply कर रही है वो बिहार के ही रहने वाले होने चाहिए और बिहार में ही वो अपनी परहाई पूरी कर रहे हों intermediate के लिए भी वो apply कर सकते हैं और जो डॉकुमेंट इसके लिए चाहिए वह आधार नंबर है मुबाइल नंबर है और प्रुचाहन भत्ता जो है वह विभिन प्रकार का है जैसे कि अगर यदि कोई लड़की 10,000 रुपे की स्कॉलर्शिप लेना चाहती है तो उसे 12 वी की मार्क्षिट देनी होगी यदि कोई लड़की 25,000 रुपे की स्कॉलर्शिप लेना चाहती है तो उसे ग्रेजुएशन की मार्क्षिट देनी ही होगी तो कहीं न कहीं बिहार सरकार जो अपनी योजनाएं लेकर आ रही है इस बार फिर स्कॉलर्शिप का भरमार जो है वो लग चुका है और ऐसे में प्र आज़िए तस्वि हैं बारवी पास है जो गैजुएट हो चुकी है और मध्यम परिवार से आती है उन्हें सरकार हर्साल सहाइता करती है पुतसाहन योजना के तहत और हमारे इस रिपोरट के मध्यम से आपने जो देखा है तस्वीरों के माध्यम से भी आपको बताया है कि इस तमाम चीजों को अगर आप करते हैं आजमाते हैं तो बिहार सरकार आपकी मदद जरूर करेगी स्कॉलर्शिप बिहार में भी दी जाती हैं लोग जानकारी के अभाव में वहां तक पहुंच नहीं पाते हैं हमारा काम है इस वीडियो के जरीए उन सभी लोग को बताना कि अखिर कैसे आपको बिहार में भी अपनी पढ़ाई पूरी करने के लिए स्कॉलर्शिप मिल सकती हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने साथ साथ फिस्क पेज भी लाइक करें इसके लिए इसके लावा ट्विटे अंडर पर लाइप स्टीस को फॉलो करें धन्यवाद